जैसे जैसे नवरात्रे बीत रहे हैं ना तो अब ऐसा करता नहीं कि कुछ ऐसा बन जाए ना तो झटपट बन जाए और पेट भी भर जाए। तो चलिए आज सुपर टेस्टी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो आज बनाएँगे कुट्टू के आटे के वड़े। तो फ्राई पैन लेंगे, फ्राई पैन में एक स्पून तेल डालेंगे, एक चौथाई चम्मच जीरा, बारीक कटा हुआ अदरक और बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालकर इसको तब तक भूनेंगे जब तक ये सुनहरा कलर ना हो जाए। इस तरीके से जब कलर हो जाए तो ये बॉयल आलू को मैं इस तरीके से क्रश करके डाल दे रही हूँ। अब इसमें थोड़ी सी काली मिर्च, भुना हुआ जीरा, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर इसे अच्छी तरीके से मिला देंगे। इसे तब तक मिलाएँगे ना जब तक मसाले ना आलू की स्टफिंग में अच्छी तरीके से ना मिल जाए। जब ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे तो ये मसाले बिल्कुल परफेक्ट तैयार है और इसे अच्छी तरीके से मैश कर देंगे ताकि जो लम्स है ना आलू के वो ख़त्म हो जाए। अब इसका पेस्ट तैयार करते हैं। तो इस मेजरमेंट से मैंने सिंघाड़े का आटा लिया, इसी मेजरमेंट से मैंने कुट्टू का आटा लिया। दोनों को अच्छी तरीके से मिला देंगे। अब भुना हुआ जीरा, काली मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर ना इस और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ना इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए, ना ही पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा, कुछ इस तरीके से। जब आपका बैटर कुछ इस तरीके से दिखाई दे तो अब आलू की स्टफिंग जो हमने भूनी थी ना वो ठंडी हो चुकी है, तो इसे फिर से मिला देंगे और ना ये हाथ में थोड़ा तेल डालकर इसे अच्छी तरीके से जैसे हम आलू की टिक्की बनाते हैं ना कुछ इस तरीके के परफेक्ट शेप देंगे। देखिए शेप रेडी है। तो इसी तरीके से ना सारे मैं शेप रेडी कर लूँगी और जो पेस्ट तैयार किया था ना उसमें इस तरीके से डालकर, हाथ भी गंदे ना हो तो स्पून से ही ना मैं सारे पेस्ट को अलट पलट करके डाल दे रही हूँ। देखिए फ्राई पैन में एक स्पून तेल डाला था, ज़्यादा तेल की ज़रूरत इसमें नहीं, आप डीप फ्राई करना चाहते हैं तो डीप फ्राई कर लीजिए। और एक एक करके सभी को मैं डाल दूँगी। और ये देखिए कम तेल में सुपर टेस्टी रेसिपी और इतनी इंस्टेंट बनने वाली कि इसे सिर्फ आलू की स्टफिंग रेडी करिए, पेस्ट रेडी करिए और फटाफट से इसे फ्राई के करके चाय के साथ या दही या चटनी किसी के भी साथ खाएंगे ना तो इसका टेस्ट डबल हो जाए। जब एक तरफ से सिक जाए तो इसे अलट पलट करके जब इसका कलर देखिए कुछ इस तरीके का हो जाए ना गोल्डन ब्राउन, तब तक हमें इसे सेकना है। इसी तरीके से सभी को मैं एक एक करके पलट दे रही हूँ। और देखिए दोनों तरफ से ही जब तक अच्छी तरीके से सिक ना जाए ना तब तक हमें इसे सेकना है। इसको सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, दो तीन मिनट में आसानी से सिक जाती है। और ये देखिए कम तेल में मैंने एक स्पून तेल ही डाला है, ज़्यादा तेल नहीं डाला। और ये इतनी अच्छी परफेक्ट रेसिपी है। देखिए जब तक इसका कलर इस तरीके का ना हो जाए तब तक इसे हमें इस स्टेज तक निकालना है। और एक एक करके सर्विंग प्लेट में जब हम डाल रहे हैं तो ये यम्मी सी कुट्टू के आटे के वड़े तैयार है। इसे आप धनिए की चटनी के साथ, दही के साथ या चाय के साथ सर्व करेंगे तो इसका टेस्ट डबल हो जाएगा। तो और झटपट बनने वाली रेसिपी है, तो आप देर किस बात की, इस रेसिपी को आप इस तरीके से बनाइए और नवरात्रि में एंजॉय कीजिए। Bye bye.